नमो नमः। स्नातक तृतीय वर्ष के छात्रों का किरातार्जुनीयम के आज के पाठ में स्वागत है। अभी तक हमने किरातार्जुनीयम के श्लोक संख्या 22 तक का अध्ययन कर लिया है। इसके आगे हम किरातार्जुनीयम के श्लोक संख्या 23 से अध्ययन करते हैं। अभी तक जो है हमने पढ़ा कि वनेचर जो है युधिष्ठिर के बारे में निरंतर नई नई प्रकार की सूचना युधिष्ठिर को द्वैतवन में दे रहा है और और आगे फिर वह बताता है कि वस्तुतः वह किस तरह से आपसे भयभीत है, इसका वर्णन भी वह आगे के अपने अगले श्लोक में करता है। श्लोक संख्या तेईस देखें। प्रलीन भूपालम प्रलीन भूपालमपि स्थिरायति प्रशासदावारिधिमण्डलं भुवः स चिन्तयत्येव भियस्त्वदेशति रहो दुरंता बलवद्विरोधिता। अन्वय देखें। स स का स वह दुर्योधन। प्रलीन भूपालम, जिसमें सारे भूपाल लीन हो गए, रहित हो गए, अर्थात शत्रु रहित, जिसमें और कोई शत्रु नहीं हो, ऐसा स्थिरायति, जिसका जो है भविष्य स्थिर है, उज्जवल है, जिसका विस्तार जो है स्थिर है, जिसकी सीमा का कोई अतिक्रमण नहीं करता हो, ऐसा आवारिधि, आंग मर्यादा विविध्यो। आ के दो तरह के अर्थ होते हैं, से लेकर और तक। तो यहाँ पर आवारिधि अर्थात समुद्र तक, समुद्र सीमा पर्यंतम, पर्यंत जिसका विस्तार है, ऐसे भुवमंडलम, ऐसे पृथ्वी के मंडल को, पृथ्वी के मंडल को प्रशासदपि शासन करता हुआ अपि यानी भी। तो ये भुवमंडलम का विशेषण है, प्रलीन भूपालम, स्थिरायति और आवारिधि तीनों, और भुवमंडलम विशेष है। तो धरती के मंडल का शासन करता हुआ भी वह वह कौन? दुर्योधन। त्वत यानी तुमसे, पंचमी विभक्ति एक वचन, विषमत शब्द का। त्वत यानी तुमसे आते हुए कौन? किनको? भयों को। त्वत एशति आ रहे, आने वाले भय भयों को चिंतयति एव। प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया, तुमसे आने वाले वह भयों की निरंतर चिंता करता ही रहता है, तुम्हारे बारे में सोचता ही रहता है। यद्यपि आप वन में हैं, सेना रहित हैं, सहायता रहित हैं, लेकिन और वह जो है आम समुद्र पर्यंत जो है शत्रु रहित खूब विस्तृत साम्राज्य का वह स्वामी है, उसके बावजूद भी वह आपसे आने वाले भयों को सोचता ही रहता है, भयों से चिंतित रहता है। तो <clears throat> इसका जो है आखिरी में एक सामान्य सूक्ति के द्वारा समर्थन किया है वनेचर ने कि अहो बलवत विरोधिता दुरंता। अहो <clears throat> खेद की बात है कि बलवता बलवता सह विरोधिता, बलवत, बलवान व्यक्ति के साथ जो होता है विरोध, <clears throat> वह दुरंता यानी दुरंत विरोधिता जो होती है, वह बुरे परिणाम वाली होती है, उसका बुरा अंत होता है। वस्तुतः यहाँ पर यह बताया गया है कि बलवान व्यक्ति के साथ <clears throat> यदि शत्रुता हो जाए तो वह हमारा नुकसान जब करेगा जब करेगा, लेकिन जब नुकसान नहीं करेगा, तब भी हम उससे होने वाले नुकसान के भय मात्र से हम कंपित रहते हैं या चिंतित हो सकते हैं। तो यहाँ पर दुर्योधन की जो स्थिति है, वह भी वही बताई गई है कि आप जैसे महाशक्तिशाली से चूँकि उसकी शत्रुता हो चुकी है, इसलिए वह इतनी अच्छी स्थिति में होते हुए भी आपकी इतनी बुरी स्थिति में होते हुए भी आपसे भय अनुभव कर रहा है। तो वस्तुतः यहाँ पर एक ये शाश्वत बात जो है <clears throat> के द्वारा समर्थन किया गया सामान्य कथन के द्वारा कि अहो बलवत विरोधिता दुरंता, बलवान के साथ शत्रुता हमेशा बुरा परिणाम वाली होती है। तो यहाँ पर भी हमें भारवी के जो अर्थ गौरव जिसके बारे में हम प्रारंभ से चर्चा कर रहे हैं, वस्तुतः उसका लोक दर्शन हमें देखने को मिलता है कवि का कि किस तरह से जो है एक बलवान व्यक्ति के साथ व्यक्ति को यदि शत्रुता करनी पड़ हो जाए तो उसका परिणाम वस्तुतः <clears throat> बगैर किसी कार्य के संपन्न होने से पूर्व या बगैर किसी युद्ध या उसकी स्थिति से पूर्व भी चिंताजनक होता है। तो यहाँ पर यह चीज़ समझाई गई है। और यही बात इन्होंने सामान्य कथन के द्वारा पूर्व बात, पूर्व विशेष बात का समर्थन किया है। अर्थांतरन्यास अलंकार है और वंशस्थ छंद है। छात्रों, आपको बताया गया है पूर्व में अर्थांतरन्यास वाले जो श्लोक हैं परीक्षा की दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण होते हैं, अतः आप इन्हें अवश्य अच्छी तरह अध्ययन करें। आगे हम देखेंगे श्लोक संख्या चौबीस। कथा प्रसंगेन जनैरुदाहृतादनुस्मृता खण्डलसूनुविक्रमः तवाभिधानाद् व्यथते न तानन सुदुस्सहान् मंत्रपदादिवोरगः। अब जब पहले में उसने यह बता दिया वनेचर ने कि वस्तुतः आपके से आने वाले भयों से वह चिंतित रहता है, अब वह अर्जुन के विषय में किस तरह से चिंतित रहता है इसके बारे में वह बताता है और इस श्लोक को प्रस्तुत करता है। इसी का हम अन्वय देखते हैं।
पूर्व श्लोक से ही स का अध्याहार कर लेंगे, स को ले लेंगे, वह क्या करता है अर्जुन के बारे में? कथा प्रसंगे न क्योंकि कथा प्रसंग, वार्तालाप के प्रसंग में जनई उदाहृतात जनई उदाहृतात, जने लोगों के द्वारा नाम ले जाने से, नाम से, अभिधानात यानी नाम लेने से अनुस्मृता खंडल सूनु विक्रम। वार्तालाप के प्रसंग में लोगों के द्वारा नाम लिए जाने से, उदाहरण दिए जाने से, तव अभिधाना तुम्हारे नाम से, तुम्हारे नाम से अनुस्मृता अखंडल सूनु विक्रम, स्मरण हो गया है जिसको अखंडल अर्थात इंद्र के सूनु यानी पुत्र का विक्रम, इंद्र का पुत्र, इंद्र का जो है अर्जुन को इंद्र इंद्र की कृपा से ही प्राप्त है हुआ था कुंती को, इसलिए अर्जुन को इंद्र पुत्र भी उसका एक संज्ञा है उसकी। तो आखंडल सूनु स्मरण हो गया है इंद्र के पुत्र का विक्रम जिसको ऐसा वह दुस्सहात सहन करने में अत्यधिक कठिन मंत्र पद मंत्र पद से, मंत्र के नाम से ही उर्ग यानी जैसे सांप सांप की तरह उर्ग अर्थात जो वक्षस्थल से उर्सा गच्छति थी उर्गा, जो वक्षस्थल से चलता है घिसट घिसट के, इसलिए उसको उर्गह कहते हैं। तो सांप की तरह नतानन है, नतानन, नत आनन करके, मुख नीचा करके नतानन व्यथते, दुखी होता है, परेशान हो उठता है, <clears throat> पीड़ित हो उठता है। इसको दोबारा समझना होगा। कथा प्रसंगेन अर्थात लोगों की बातचीत में, कथा प्रसंग के द्वारा, है ना। और कथा को ही जो है यहाँ पर एक तरह से यहाँ पर श्लेष अलंकार इसलिए दो तरह से लेंगे। इसका एक तो अर्थ होगा सर्प पक्ष में और एक अर्थ होगा दुर्योधन के पक्ष में। दुस्सह मंत्र से, जैसे मंत्र <clears throat> कथा कहते हैं, कथा या प्रसंगो वार्तायां विश्ववेद्य च वाच्यवत। विश्ववेद्य के मंत्र पाठ से सर्प का तीव्र विष, तीक्ष्ण विष भी उतर जाता है। सर्प यदि कदाचित मरता नहीं तो व्यथित अवश्य होता है। तो कथा को जो है विश्ववेद्य के मंत्र पाठ के संदर्भ में भी जानना चाहिए कथा का तात्पर्य। तो कथा प्रसंगेन अर्थात एक तो दुर्योधन के पक्ष में समझे पहले कि कथा के प्रसंग में लोगों के द्वारा नाम लिया जाने से, नाम लिए गए आपके नाम से या उदाहरण दिए गए आपके नाम से, तो जने उदाहरतात ये विशेषण है अभिधानात का। तो लोगों के द्वारा नाम लिए, उदाहरण दिए गए आपके नाम से स्मरण हो आया है अर्जुन का विक्रम जिसको ऐसे, ऐसा वह दुस्सह मंत्र पद से अत्यधिक सहन किए जाने में कठिन अपने मंत्र पद से, मंत्र के पद से, मंत्र के शब्दों से सांप की तरह नीचा मुंह किया हुआ <clears throat> वह व्यथित होता है, पीड़ित होता है।
और इसी प्रकार जो है सर्प पक्ष में देखेंगे तो कथा प्रसंग यानी उस विश्ववेद्य के प्रसंग में लोगों के द्वारा नाम जब लिया जाता है तब अभिधाना, तब तारक्ष, तैसे तो तारक्ष वैसे वासुकी। तो तारक्ष और वासुकी नामक जो नाग हैं, उन तारक्ष और वासुकी नाम के जो महासर्पों के नाम उच्चारण से स्मरण हो आता है, जिसको आखंडल सुनु अर्थात आखंडल का सुनु सुनु शब्द का दो पर्यायवाची हैं, इंद्र का अनुज, उपेंद्र जो है जिस तरह का नाम है। तो आखंडल सुनु कौन? आखंडल सुनु का तात्पर्य इंद्रपुत्र भी है और आखंडल सुनु का तात्पर्य इंद्र का अनुज भी है। तो इंद्र के अनुज के भी अर्थात पक्षी का क्रम, पक्षी का क्रम अर्थात पादक्षेप। तो स्मरण हो आया है आया है जिस सर्प को इंद्र के अनुज के पक्षी का पादक्षेप पैर रखना, ऐसा सर्प दुस्सह मंत्र पद से कठिन सहन किए जाने में कठिन अपने मंत्र पद से <clears throat> सर्प की, सर्प जो है नतानन है, नीचे मुँह किया हुआ व्यथित होता है। <clears throat> तो यहाँ पर <clears throat> आपके नाम से वह उसको अर्जुन का विक्रम स्मरण हो आता है और वह अत्यधिक पीड़ित होता है। लज्जावश कुछ कह नहीं पाता है क्योंकि अर्जुन के समान उसमें वीरता नहीं है, वह धनुर्धर नहीं है, अतः कुछ नहीं, मुख नीचा करके वह व्यथित हो उठता है। तो यहाँ पर एक तरह से झुके हुए सिर वाले सांप से दुर्योधन की उपमा दी गई है तो उपमा अलंकार है और स्पष्ट रूप से जो है वो छंद वंशस्थ है। और यहाँ पर एक तरफ दुर इंद्र अनुज, तो इंद्र के पुत्र की तुलना, इंद्र के पुत्र की तुलना जो है अर्जुन के साथ, इंद्र का पुत्र अर्जुन और साथ में जो है इंद्र का भाई विष्णु, इस तरह से दोनों की तुलना की गई है। आशा है आपको यह व्याख्या से आप लाभान्वित होंगे। धन्यवाद। जयतु भारतम, जयतु संस्कृतम।